स्टुडेंट्स आज का प्लान्ट एक बहुत इंट्रस्टिंग वाइल प्लान्ट है जैसे कि आप देख रहे हैं कि यह बहुत ज़्यादा काटो भरा प्लान्ट है और इसको यह सारे के सारे यह काटे हैं इसमें जीरो फिटिक नेचर का प्लान्ट यह होता है और फ्लावर इ तो इसको पीला कटिला कहा जाता है, क्योंकि यह पीले रंका फिलार होता है, और साथ में जो लीप्स हैं, वो बहुत ज़ादा काटेदार होती है, तो जैसा के आप यहाँ पर यह देख रहे हैं, तो इसको बहुत आराम से हैंडल करना होताओं, तो ये काटे बहुत तेजी से आपको इंजट कर सकते हैं प्लांट को आप कहीं भी वाइल कंडिशन में खासकर मार्च की शुरुवात में और अपरेल मही तक आप इसको देख सकते हैं उसके बाद जब एक बर बरसा शुरू हो जाती है तो यह प्लांट दिखना बंद हो जाता है तो यहां पर स्टडी हम करते हैं तो जैसा प्लांट हम देख रहे हैं कि एक हर्वेशियस प्लांट है उपर से लेगे नीचे तक ग्रीन प्लांट आपको दिखाई पड़ रहा है कहीं पर भी कोई वुट का फॉर्मेशन नहीं है तो प्लांट का जो हैबिट है वो हर्वेशियस हो गया हैबिटेट जो है वो हैबिटेट में हम जिरोफिटिक बोल रहे हैं प्लांट की फैमली पपाविरेसी है वह पॉपॉरेसी फैमली हमें एक दूसरा बहुत इकनोमिकल इंपोल्टेंस का प्लांट जो है वह फीम का होता है कि जिसे ओपिम कहते हैं और प्रपावर्सोमनी फिरम उसका नाम है तो यह प्लांट हम इस्टडी करना शुरू करते हैं, तो हैबिट और हैबिटेट के बारे में बात हो गई, अब हम देख लेते हैं इसमें स्टेम को, तो इस टेम जैसा कि आप स्टेम आप देखिए कि यह रोबस्टली ब्रांच स्टेम होता है, और ग्रीन कलर का ही आपको सारा दिख रहा बहुत स्मूथ होता है, और कहीं-कहीं थोड़े-बहुत काटे आपको मिल जाएंगे, जैसे यहां पर आप देख रहे हैं कि यह एक इसमें स्पाइक निकला हुआ स्पाइक वाली होता है, जैसे यह मारिजन पर भी आप देख सकते हैं, कि यहां पर भी इस तरह से निकल रहे हैं, तो बहुत जादा इसमें है और यह अपना ऐसका फीचर होता है, जब हम इस टेम की टी एस कर लेते हैं, तो टी एस करने के बाद आपको यह पूरा सिलिंडि टाइप का एक स्टेम दिख रहा है जिसमें बीच में आपको ये पित नजर आ रही है वाइट कलर की और बाकी पूरा ये टिशू से फिल्ड है तो इसमें कोई ऐसी से केंडरी ग्रोथ तो नहीं होती क्योंकि ये प्लांट अन्वल हर्वेशेस प्लांट है लेकिन पूरा का प यहां पर भी आप देख सकते हैं कि इतना ठाव लो रहा है लेकिन यहां पर ठोडा सा यह फिल्ड हो रहा है इस टाम के बाद हम देख लेते हैं लिफ कंए इस नहीं होता तो तो इसमें बिना पिटियोल की लीफ है और साथ में यह है कि जो लीफ कवर करती एककृस बना लेती जहाँ से यह निकल रही है वहाँ से यह पीछे भी आती है जिसे आप यह देख रहे हैं कि यह स्टेप को हम देख रहे हैं यहां से इसका ओरिजिन और नोट से और यह पीछे के तरफ भी आ रही है तो ऐसा नहीं होता है कि इसके आगे से निकले इसके पीछे भी यह ग्रोथ करती है तो थोड़ा सा जो इसके margin है वो Sagittate टाइप के होते हैं लेकिन Spines इसमें भी दिख रही हैं Otherwise, जो Sagittate margin होते हैं दूसरे प्लांट्स में स्मूथ होते हैं यहां पर यह Spine के साथ है Spikes बहुत से आपको दिखाई पड़ रही है फिलो टेक्स ही हम देखें तो यह हमको Alternate में निकलती दिखाई पड़ती है opposite direction में लीफ नहीं है जैसे एक लीफ यहां निकल लिए उसके बाद opposite नहीं होता alternate होता है यह इसका एक feature हो गया लीफ लेमाइना की हम बात करते हैं तो यहां पर हम देखते हैं कि लेमाइना dissected type की होती है हाला कि पूरी यहां तक आके जो इसके midway ने वहां तक नहीं आता इसमें कोई भी dissection लेकिन dissected होती है तो लगबग compound सी लगती हुई leaf होती है लेकिन इसको हम exactly जो compound की परिवाशा उसके अंतरगत नहीं ला सकते क्योंकि जो इसमें incisions हैं वो इसकी midrip तक नहीं जाते latex इसमें से निकलता है और जैसे अगर हम अफीम की बात करें वहां तो white निकलता है लेकिन यहां पर आप देखिए कि यहां से section काटा था तो यह इसमें से सारा sap बाहर की तरफ निकल ला है यह white लगबग transparent सा latex होता है इस plant में लेकिन इसके बाकी जो family के plant है उसमें आपको white color का भी दिखाई पड़ता है जैसे हम milky weed वगएरा में देख चुके हैं जो की keratropis में भी हमने देखा था अब हम बात कर लेते हैं इसके inflorescence की तो inflorescence हम देखें यहां पर यह solitary axillary होता है इसको हम देख सकते हैं कि यह leaf की axle से निकलता हुआ आपको यह इसमें यह pedangle दिख रहा है इसमें भी spines होते हैं तो कोई भी इसमें ऐसा structure नहीं है root के लावा जहां पर spines नहीं हो उसके बाद जो floor में अगर हम petals की बात करें तो इसमें spines नहीं है नहीं तो सब में spines आपको दिखाई पड़ते हैं तो यह आप देख लीजें बहुत लंबा सा इसमें यह peduncle है उसके बाद solitary auxiliary inflorescence का बड़ा अच्छा एक्जामपल ही होता है कोई भी अपना साथ ही इसका नहीं होता फिर हम देखते हैं कि जो इसमें जो sepals हैं वो number में 2 या 3 होते हैं यहां पर जैसे हमें 2 दिखाई पड़ रहे हैं और यह भी leaf की तरह ही लगबग लीफ लाई की होते हैं तो जो petaloid condition है leaf की वो यहां पर हमें मिल जाती है यह भी spines दारण करते हैं और थोड़ा सा आगे पीछे grow करते हैं जैसे आप यह देखिए कि यहां पर एक जो है वो तोड़ा नीचे है और उसके बाद दूसरा वाला जो है वो इसके बाद में आ रहा है तो यहां तक बात हो गई कैलक्स की अब बात करते हैं हम जो इसमें अगला वर्ट है जिसको कि हम कैलक्स कहेंगे तो यहां पर आप पेटल्स को देख रहे हैं इसमें यह पूरी तरह से बाहर है उसके बाद इसका एक यह मार्जिन अंदर है एक बाहर है उसके बाद यह पूरी तरह से अंदर है और फिर एक अंदर बाहर इस तरह से यह चलता है नमबर इसके देख लें तो 1, 2, 3, 4, 5 और 6 तो यहां 6 हो गए और यह 6 जो हैं वो काफी रोबस्ट ली होते हैं और यलो कलर के करेक्टिरिस्टिक प्लार होते हैं उसके बाद अगर हम इसको वापस पलट के देखें तो यहां पर यह सपल वाली कंडिशन जहीं हमें आपको बता रहा था वह आप देख सकते हैं कि यहां पर सपल सपल लाइक ना हो कि यहां लगबग लीव के जैसा structure अपना बना लेता है तो यहां पर condition यही होती है कि leaf और supple में हम विबेद नहीं कर सकते हैं हाला कि जो उसमें जब हम pedancle के ओपर का देखते हैं तो उनको हम supple कह सकते हैं और अगर इसके नीचे की बात है तो उसको leaves कहेंगे तो यह orientation इसका supple petal का हो गया उसके बाद आपको यहां पर यह सारे की सारे endosium दिखाई पढ़ रहे है यह सारे numerous होते हैं infinite number होता है और यह पूरी तरह से encircle कर लेते हैं female part को और female part में भी इस तरह से यह आप capitate type का इसमें stigma देख रहे हैं देख तो इस में गाandosium बाला देखते एंगर हम बात करें किसी एकgal को लेगे तो अगर हम फोकस करते हैं तो उनको देख लिए petals को focus करते हैं आपको देख लिए उसके बाद आपsan को देखते हैं तो industries को और हम एलाज करके देखेंगे तो हमें उसके filament है और लोप से वो नजर आ जाती है तो लोप साथ देख लिज़े इसमें एक काफी robust type का ये भी होता है और बहुत से इसमें होते हैं डाइ-thीकस है तो दो दो दिका भी आपको दिख रहे हैं काथ तिससे इसमें आप देखें, दो तीकां आपको दीख रहे हैं और यह अनदर की तरफ खुलते हैं इंडिस हैं, प्राउसर कारू Jin कि अब इसमें यह फर्टलाइशन के बाद का एक डेवलपिंग फ्रूट है फ्रूट इसमें कैप्सुल फॉर्म होता है कैप्सुल लाइक होता है और बहुत से इसमें सीट्स पाए जाते हैं और क्योंकि कोई इसमें पहले से भी स्टाइल इतनी कोई लॉंगेटेड होती नही हैं और वो सारे गिर जाते हैं और फर्टलाइशन के बाद आपको जो कंडिशन दिखाई पड़ती है वो बस इस तरह की ही दिखाई पड़ेगी अब इसको अगर हम इंटर्नली देखना चाहें तो तो यह आप देख रहे हैं डेवलपिंग फ्रूट सारा कुछ इसके जो दो वर्टल थे जो कैलक्स और करोला थे और कैडिकस होते हैं गे जाते हैं पर इलाइशन के फॉरण बाद और अब जो बच रहा है उसमें आपको स्टिगमेटिक जो हैट दिखाई पड़ रहा है वो किस तरह का फूरूट बनता है तो आप देख लीजिए यह काफी बड़े बड़े यह फूरूट सोते हैं हाला कि हमने सवुलियत के लिए चोटा फूरूट लिया थाकि उसकी टियस करके आपको दिखा सकेंगे किस तरह का इसमें और इन्टेशन होता है ओवियोल्स का तो अब इसकी हम टियस कर लेते हैं इसको भी बहुत साफधानी सही काटना होगा क्योंकि इसमें भी स्पाइन्स पाए जाते हैं अब यह आप देख सकते हैं इससमें है कैप्सूल पूर्ट होता है तो सा प्योप नगतुंकि इसमें कोई अंदर से कुछ बहुँं होता है और लगबग जैसे सर्सों के सीट होते हैं वैसे ही ये सीट होते हैं और इसलिए सर्सों में इनको मिला दिया जाता है अडल्टरिशन लोग करते हैं जो बैमानी बगरा का काम करते हैं कि तेल को इंप्यूर कर दें कि यह बहुत सस्ते हैं इनको बहुत अराम से मिल जाते हैं और SEC scientist को मेहनत करके उगाना पड़ता है और यह तो याप प्रैक्टिकल में उपना फाइल में जोड़ लिजए हाथ किसि भी भी बूक में इसके बारे में डिसक्रिप्शन आपको मिल जाएगा फ्रैक्टिकल का जो पालता वह मैंने आपको करके दिखा दिया कि आपको क्या क्या देखना और क्या क्या करना है